नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में कवर करेंगे शार्क 11 वर्सेस पैंथर 11 की टीमों के बीच में जो byju's pondicherry t20 का मैच नंबर ट्वेंटी फर्स्ट खेला जाएगा उसके बारे में। तो दोस्तों, इस मैच का वेन्यू रहेगा cricket association Pondicherry Sinchan ground के ऊपर यह मुकाबला खेला जाएगा। सुबह नौ बज के तीस मिनट पे यह मुकाबला स्टार्ट होगा। अगर दोस्तों बात की जाए पिच रिपोर्ट की तो ओवरऑल यहाँ का विकेट है वो एक बैलेंस विकेट एक्सेप्ट किया गया है। साथ साथ देखोगे तो इस वेन्यू के ऊपर पेसर गेंदबाजों को काफी अच्छी मदद मिलती है। वहीं इस वेन्यू के फर्स्ट इनिंग के ओवर स्कोर की बात की जाए तो 140 व 150 के अराउंड आप अपना ओवर स्कोर है वो एक्सेप्ट करके चल सकते हो। इसी के अंडर आपको ओवर स्कोर अब बनता हुआ नजर आ जाएगा। I hope आपको पिच रिपोर्ट समझ आ गया होगा। बाकी इस वेन्यू की जो भी फ्रेश पिच रिपोर्ट रहेगी वो आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ब्लू कलर के लिंक रहेंगे, सिंपली आप वहां पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। और साथ साथ जो भी हमारी फाइनल स्मॉल लीग और मेगा कॉन्टेस्ट जीएल की टीमें रहेंगी वो भी आफ्टर लाइनअप आपको इसी टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो टेलीग्राम चैनल आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, तो जल्दी से जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी पैंथर 11 की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो दोस्तों उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना। केवल 50 लाइक का टारगेट रखा है, I hope आप जल्दी कंप्लीट कर दोगे। और यूट्यूब चैनल के ऊपर भी अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना, ताकि हम जो भी नेक्स्ट वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल जाए। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी पैंथर 11 की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो दोस्तों इस टीम ने इस सीजन 6 मुकाबले खेले, स्टार्टिंग के 4 मुकाबले वोन करके आ रही है, लास्ट वाला एक मुकाबला लॉस करके आ रही है और फिफ्थ नंबर वाला मुकाबला था वो बारिश के कारण अवॉइडेड हो गया था। और इस टीम की तरफ से आपको लगातार रोहित डी है वो ओपन करवा के दे रहे। लास्ट मुकाबले बैटिंग में 5 रन बनाए, 4 ओवर की बॉलिंग डाली, एक ओवर मेडन डाला, 22 रन करके एक विकेट निकाला। सेकंड लास्ट मुकाबले बैटिंग में 15 रन बनाए, 2 ओवर की बॉलिंग डाली, 11 रन करके एक विकेट निकाला। थर्ड लास्ट मुकाबले में 53 रन की इनिंग खेली। फॉर्म ठीक ठाक चली, एक इंपॉर्टेंट पिक आपके रहेगी। रोहित डी आपको ओपन करवा के देंगे, प्लस आपको कंप्लीट बॉलिंग डालते हुए नजर आ जाएंगे। तो जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके जीएल वाले के कॉम्बिनेशन में जरूर से सीवीसी ट्राई करके चलना, आपके लिए एक ट्रंप कार्ड पिक इस मुकाबले में रहेगी। यश जादव की बात की जाए तो लगातार ये भी ओपन कराने के लिए रहे। लास्ट मुकाबले में 13 रन आए, सेकंड लास्ट मुकाबले में 17 रन आए, थर्ड लास्ट मुकाबले में 5 रन आए। लास्ट के 3 मुकाबलों में देखो तो फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चली है, लेकिन एक हार्ड हिटर प्लेयर है, ओपन कराने के लिए आते हैं, एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, जरूर से कवर करके चला। जॉर्ज सैमुअल की बात की जाए तो ऑलमोस्ट देखो तो कभी नंबर 6 पे बैटिंग कराने के लिए आते हैं, कभी नंबर 5 पे बैटिंग कराने के लिए आते हैं, लेकिन लास्ट मुकाबले में देखो तो नंबर 3 पे बैटिंग कराने के लिए 18 रन की इनिंग खेली। सेकंड लास्ट मुकाबले में 6 रन आए, उससे पहले भी प्रदर्शन देखो तो ठीक ठाक रहा है। तो जॉर्ज सैमुअल आपको इस मुकाबले में भी टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे, एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, जरूर से कवर करके चला।
आमिर जिसन की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में नंबर चार पे बैटिंग कराने के लिए तीस रन की इनिंग खेली, सेकंड लास्ट मुकाबले में खाता भी नहीं खोल पाए, थर्ड लास्ट मुकाबले में फिफ्टी नाइन रन की काफी लाजवाब इनिंग खेल की दी। फॉर्म काफी लाजवाब चलिए। आमिर जिसन आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके जीएल वर्ग के कॉम्बिनेशन में चाहो तो आमिर जिसन को इस मुकाबले में आप वीसी भी ट्राई करके चल सकती हो। नहा की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में बैटिंग में छह रन आए, सेकंड लास्ट मुकाबले में खाता भी नहीं खोल पाए, चार ओवर की बॉलिंग डाली, चौदह रन करके एक विकेट निकाला। ना तो दोस्तों इस प्लेयर का बैटिंग ऑर्डर कंफर्म रहेगा ना बॉलिंग ऑर्डर कंफर्म रहेगा, तो एक रिस्की पिक आपके लिए रहेगी, ड्रॉप करने का रिस्क आप काफी आसानी से ले सकते हो। अस्तिन राजीव की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले बैटिंग में छब्बीस रन आए, तीन ओवर की बॉलिंग डाली, एक ओवर मेडिन डाला, पंद्रह रन करके एक विकेट निकाला। सेकंड लास्ट मुकाबले में तीस रन की नाबाद इनिंग के लिए चार ओवर की बॉलिंग डाली, सोलह रन करके एक विकेट निकाला। फॉर्म काफी लाजवाब चली। अस्तिन राजीव आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकते हो। जयप्रकाश की बात की जाए तो दोस्तों हालांकि लास्ट के दो मुकाबले में फ्लॉप रहे, बैटिंग ऑर्डर भी नीचे कर दिया गया, लेकिन स्टार्टिंग के तीन मुकाबले में प्रदर्शन ठीक ठाक रहा था। एक और अच्छी पिक रहेगी, अगर आप चाहो तो अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो, बाकी आप ड्रॉप करने का रिस्क भी ले सकते हो। कार्तिक बी नायर की बात की जाए तो लास्ट के तीन दो मुकाबले में देखो तो एक एक विकेट और थर्ड लास्ट मुकाबले में तीन विकेट, उससे पहले दो मुकाबले में दो दो विकेट निकाल के दिए। हर मुकाबले में आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के दे रहे हैं, जब जब बैटिंग का मौका मिलता है तो ठीक ठाक बैटिंग भी करवा के दे रहे हैं, तो इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके स्मॉल ओवर में चाहो तो इस प्लेयर को आप वीसी भी ट्राई करके चल सकते हो। गुरविंदर सिंह की बात की जाए तो फॉर्म है वो बहुत ज्यादा फ्लॉप चली है, अभी तक एक मुकाबले में दो विकेट निकाल के दिए, बाकी तीन मुकाबले में विकेट लस रहे हैं, तो एक रिस्की पिक रहेगी। बाकी आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के दे रहे हैं, तो जीएल ओवर के कॉम्बिनेशन में आप गुरविंदर सिंह को जरूर से कवर करके चला। अरविंद राज की बात की जाए तो हालांकि लास्ट के दो मुकाबले में देखो तो ये भी एक भी विकेट नहीं निकाल पाए हैं, लेकिन दोस्तों देखो तो लास्ट मुकाबले में एक ओवर की बॉलिंग डाली, सेकंड लास्ट मुकाबले में दो ओवर की बॉलिंग डाली, उससे पहले देखो तो एक मुकाबले में चार ओवर की बॉलिंग डाली, तीन विकेट निकाला, फिर एक मुकाबले में चार ओवर की बॉलिंग डाली, तीन विकेट निकाला। जब जब कंफर्म बॉलिंग डाल के देते तो आपको गुच्छों में विकेट निकाल के दे रहे हैं, तो एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके जीआर के कॉम्बिनेशन में वीसी भी ट्राई करके चल सकते हो। बाकी बात की जाए यहाँ पे अबिन मैथ्यू की, तो अबिन मैथ्यू भी लास्ट के दोनों मुकाबले में विकेट लेस रहे, हालांकि स्टार्टिंग वाले एक मुकाबले में तीन विकेट निकाल के दिए, तो एक और अच्छी पिक आपके लिए रहेगी, अगर आप चाहो तो कवर करके चल सकते हो। बाकी अबिन मैथ्यू को आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, लेकिन अबिन मैथ्यू आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे तो जीएल के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चला। बाकी इस टीम की तरफ से बेंचेज में जो भी अपडेट आएगी वो मिल जाएगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक मिल जाएंगे आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो जल्दी से जाके गाइस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। अगर दोस्तों आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो केवल पचास लाइक का टारगेट है, तो मोटिवेशन के लिए वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना। फाइनल टीम फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी सार्क इलेवन की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। तो दोस्तों इस टीम ने इस सीजन पांच मुकाबले के लिए तीन मुकाबले वॉन करके आ रही है, दो मुकाबले है वो लॉस करके आ रही है। और इस टीम की तरफ से गोविंद रंजन है वो लगातार ओपन करवा के दे रहे हैं। लास्ट मुकाबले में इकतालीस मैच, सेकंड लास्ट मुकाबले में हालांकि इतना ज्यादा कुछ नहीं करवा पाए, केवल दस मैच, लेकिन फॉर्म है वो इस सीजन काफी लाजवाब चलिए, तो एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके चला।
चिरंजीवी की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में चौवालीस रन की इनिंग खेली, एक ओवर की बॉलिंग डाली, विकेट नहीं मिला। सेकंड लास्ट मुकाबले बैटिंग में चौदह रन आए, दो ओवर की बॉलिंग डाली, एक विकेट निकाल के दिया। चिरंजीवी की फॉर्म काफी लाजवाब चली, एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, जरूर से कवर करके स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के दोनों कॉम्बिनेशन में आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। मोहित मिथुन की बात की जाए, हालांकि लास्ट मुकाबले में ज्यादा कुछ नहीं करवा पाए, केवल पंद्रह रन, लेकिन इस सीजन इनकी भी फॉर्म है वो काफी लाजवाब चली है। तो मोहित मिथुन भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक रही, कभी भी आपको एक या दो ओवर की बॉलिंग भी डाल के दे सकते हैं। तो मोहित मिथुन को आप जरूर से कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चला। इस मुकाबले में भी आपके लिए एक ट्रंप कार्ड पिक रहेगी। पी लोगेश की बात की जाए तो फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चली है, बैटिंग ऑर्डर भी कंफर्म नहीं रहेगा, तो एक रिस्क की पिक आपके लिए रहेगी, ड्रॉप करने का रिस्क भी आप काफ़ी आसानी से ले सकते हो। वहीं बात की जाए अरविंद राज की, तो लास्ट के दोनों मुकाबले में बुरी तरह से फ्लॉप रहे। हालांकि स्टार्टिंग के दो मुकाबले में देखोगे तो ट्वेंटी ट्वेंटी रन की इनिंग खेल के दी और स्कोर भी इतना अच्छा इनका नहीं रहता है। तो अरविंद राज आपके लिए एक रिस्की पिक रहेगी, सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। प्रेम राज की बात की जाए तो स्टार्टिंग के कुछ मुकाबले में देखो तो नंबर तीन या नंबर चार पे आपको बैटिंग करवाते हुए नजर आए, लेकिन लास्ट मुकाबले में नंबर छह पे बैटिंग कराने के लिए सत्ताईस रन की इनिंग खेली। उससे पहले दो मुकाबले में नंबर तीन पर बैटिंग कराने के लिए अट्ठाईस अट्ठाईस रन की इनिंग खेल की दी। तो प्रेम राज आपके लिए एक और पिक रहेगी, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। विशाल खोखर की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में एक विकेट निकाला, सेकंड लास्ट मुकाबले में भी एक विकेट, उससे पहले भी देखो तो एक विकेट, दो विकेट और दो विकेट निकाल के दे चुके और विशाल खोखर आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे। एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके चला। थावीगर की बात की जाए तो दोस्तों फॉर्म इनकी भी काफी लाजवाब चली, अभी तक एक ही मुकाबले में विकेट लस रहे हैं, बाकी तीन मुकाबले में एक एक विकेट और लास्ट वाले मुकाबले में दो विकेट निकाल के दिए। तो थावीगर भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। अभी इसकी बात की जाए तो लास्ट के दो मुकाबले में एक एक विकेट और स्टार्टिंग वाले एक मुकाबले में विकेट लस रहे, थोड़ी सी रिस्क की पिक रहेगी। बाकी गाइज आपको तीन या चार ओवर की कंफर्म सी बॉलिंग डाल के देंगे तो जीएल के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चला। रघु शर्मा की बात की जाए तो रघु शर्मा ने इस सीजन पांच मुकाबले के लिए तीन मुकाबलों में विकेट लस रहे हैं, दो मुकाबलों में देखो तो तीन तीन विकेट निकाल के दिए। रघु शर्मा जब आपको विकेट निकाल के देंगे तो गुच्छों में विकेट निकाल के देंगे, तो जीएल और के कॉम्बिनेशन में एक ट्रंप कार्ड पिक आपके लिए जरूर से रहेगी, जरूर से कवर करके चला। वहीं बात की जाए अक्षय जानी की, तो अक्षय जानी ने लास्ट मुकाबले में तीन विकेट, सेकंड लास्ट मुकाबले में विकेट लेस, उससे पहले देखो तो एक मुकाबले में एक विकेट और एक मुकाबले में दो विकेट निकाल के दिए। तो अक्षय जानी आपके लिए एक और पिक रहेगी, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। बाकी इस टीम की तरफ से भी बेंचेज में जो भी अपडेट आएगी वो भी मिल जाएगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक मिल जाएंगे आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो जल्दी से जाके गाइस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। अगर दोस्तों आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो मोटिवेशन के लिए वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। ये तो हो गया दोस्तों दोनों टीमों का स्टेट वाइज एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस और क्या रहेगी आज की हमारी ड्रीम इलेवन की डेमो टीम गाइज। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों विक्की सेक्शन में। यस अश्विनी यादव लगातार ओपन करवा के दे रहे हैं, हालांकि लास्ट के दो तीन मुकाबलों में देखो तो प्रदर्शन इतना अच्छा नहीं रहा है, लेकिन ओपन कराने के लिए आते हैं, हार्ड हिटर प्लेयर है, एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, जरूर से कवर करके इतना।
जार सैमुअल आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे, फॉर्म भी ठीक ठाक चलिए, एक ओवरेज पिक आपके लिए रहेगी, जरूर से कवर करके चल सकते हो। अरविंद राज का ना तो बैटिंग ऑर्डर कंफर्म रहेगा, फॉर्म भी इतनी अच्छी नहीं चली है, तो एक रिस्की पिक रहेगी, ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। वहीं बात की जाए नागुर बाबू की, तो इनका दोस्तों बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं रहता है, फॉर्म भी बहुत ज्यादा फ्लॉप चली है, तो एक रिस्की पिक आपके लिए रहेगी, सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। बैटिंग ऑर्डर में बात की जाए डी रोहित आपको ओपन करवाते हुए नजर आ जाएंगे, प्लस आपको तीन या चार ओवर की कंफर्म बॉलिंग डाल के देंगे, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जीएल ओवर के कॉम्बिनेशन में जरूर से कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चला। गोविंद रंजन की फॉर्म है वो काफी लाजवाब चली है, तो एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के दोनों कॉम्बिनेशन में चाहो तो गोविंद रंजन को आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकते हो। आमिर जिसन की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में तीस रन की इनिंग खेली, सेकंड लास्ट मुकाबले में अपना खाता भी नहीं खोल पाए, थर्ड लास्ट मुकाबले में उनसठ रन की लाजवाब इनिंग खेली, फॉर्म काफी लाजवाब चली, इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, आपको नंबर तीन या नंबर चार पे बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएगी, तो जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। मोहित मिथुन की भी फॉर्म काफी लाजवाब चली, आपको बैट और बॉल दोनों करवा के देंगे और साथ साथ आपके लिए एक सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस इस मुकाबले में रहेगी, तो जरूर से कवर करके चल सकते हो। प्रेम राजा भी आपको दोस्तों देखो तो मोस्टली देखो मोस्टली मुकाबले नंबर तीन या नंबर चार पे बैटिंग कराने के लिए आते हैं, लेकिन लास्ट मुकाबले में नंबर छह पे बैटिंग कराते हुए सत्ताईस रन की इनिंग खेल के दी, उससे पहले वाले दोनों मुकाबले में अट्ठाईस अट्ठाईस रन की इनिंग खेल के दी। एक ओवरेज पिक आपके लिए रहेगी, जरूर से कवर करके चल सकते हो। आई नहा आपके लिए एक रिस्की पिक रहेगी, सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में बात की जाए अस्तिन राजू फॉर्म है काफी लाजवाब चलिए, एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। अस्तिन राजू आपको बैट और बॉल दोनों करवाते हुए नजर आ जाएंगे। जी थावीगर की बात की जाए लगातार आपको ओपन करवा के दे रहे, प्लस आपको कंप्लीट तीन या चार ओवर की कंफर्म बॉलिंग डाल के देंगे, तो जरूर से कवर करके सीवीसी ट्राई करके चल सकते हो। गोविंद है वो आपके लिए, गुरविंद है वो आपके लिए एक रिस्की पिक रहेगी, ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। अक्षय जानी आपके लिए एक ओरेंज पिक रहेगी, अगर आप चाहो तो अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो, ये आपको तीन या चार ओवर की कंफर्म बॉलिंग डालते हुए नजर आ जाएंगे। विशाल खोकर की बात की जाए फॉर्म काफी लाजवाब चली, हालांकि लास्ट मुकाबले में नहीं खेले थे, लेकिन इस मुकाबले में जरूर से खेलते हुए नजर आ जाएंगे। अगर ये नहीं खेलते तो आप उस प्लेयर की जगह पर या तो अक्षय जानी को अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो या फिर आप आमिर जिसन को अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। आमिर जिसन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक इस मुकाबले में रहने वाली है। लेकिन फिलहाल के लिए दोस्तों देखो तो विशाल खोकर को मैं अपनी टीम में कवर करके चलाऊं। बॉलिंग सेक्शन में बात की जाए के बी नेर फॉर्म काफी लाजवाब चली, हर मुकाबले में आपको विकेट निकाल के दे रहे, जरूर से कवर करके चला, आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डालते हुए नजर आ जाएंगे। अबिन मैथ्यू की बात की जाए तो लास्ट के कुछ मुकाबलों में देखो तो अबिन मैथ्यू की फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चली है, लेकिन कंप्लीट आपको चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे तो जीएल ओवर के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चला। रघु शर्मा की बात की जाए तो रघु शर्मा ने अभी तक दो मुकाबले में तीन तीन विकेट निकाल के दिए, बाकी तीन मुकाबले में विकेट लस रहे हैं। जब जब विकेट निकाल के देते, गुच्छों में विकेट निकाल के देते, तो स्मॉल में थोड़ी सी रिस्की पिक आपके लिए बन सकती है। बाकी रघु शर्मा को आप जीएल ओवर के कॉम्बिनेशन में जरूर से अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। अरविंद राज की बात की जाए फॉर्म इनकी भी ठीक ठाक चली, एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, हर मुकाबले में आपको विकेट निकाल के दे रहे, कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे तो जरूर से कवर करके चला।
अभी इस आपके लिए एक रिस्की पिक इस मुकाबले में रहेगी, बाकी आप चाहो तो जीएल वर्क के कॉम्बिनेशन में कवर करके चल सकती हो। जीत थावीगर की बात की जाए तो कभी कभार ये टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाने के लिए भी आ जाते हैं। अभी तक देखोगे तो पांच मुकाबले में तीन मुकाबले में एक एक विकेट और एक मुकाबले में दो विकेट और एक मुकाबले में विकेट लस रहे हैं, लेकिन विकेट है वो मोस्टली मुकाबले में आपको निकाल के दे रहे हैं, तो एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, जरूर से कवर करके चल सकते हो। साई चेतन लास्ट मुकाबले में नहीं खेले थे, एक रिस्की पिक रहेगी, ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। अगर मेक पांडे इस मुकाबले में खेलती हैं तो आप ओनली जीएल वर्क के कॉम्बिनेशन में कवर करके चला, स्मॉल ग्राम में आप ड्रॉप करने का रिस्क काफी आसानी से ले सकती हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। फाइनल टीम फाइनल अपडेट आपको इसी टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, तो इंपॉर्टेंट रहेगा टेलीग्राम आपके लिए, जल्दी से जाके ज्वाइन कर लेना। अब बात कर लेते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। तो दोस्तों फिलहाल करें देखोगे तो मोहित मिथुन को अपनी टीम में कैप्टन ट्राई करके चलाऊं, वाइस कैप्टन है वो जीत चिरंजीवी को ट्राई करके चलाऊं। गोविंद रंजन हो गया, आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। स्मॉल राम जरूर से कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। डी रोहित को आप ओनली जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चला। स्मॉल में आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की थोड़ी सी रिस्क पिक इस मुकाबले में रहेगी। बाकी चरणजीव जी ए अस्तीन राजी हो गया, सॉरी अस्तीन राजी है आपके लिए ये भी एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। सीबीसी की जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। के बी नेर भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक इस मुकाबले में रहेगी कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो आप जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। टीम प्रीव्यू की बात की जाए तो दोस्तों देखोगे तो ये हमारी फाइनल टीम नहीं है, ओनली एक डेमो टीम है। जो फाइनल टीम होगी वो आफ्टर टॉस व लाइनअप आने के बाद आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो जल्दी से जाके गए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। अगर दोस्तों आपको हमारा स्टेट एनालिसिस अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद जय भारत।